Hello guys, welcome back to biologylearning। तो कैसे हैं आप लोग? तो आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे हॉर्मोन्स के बारे में जो कि टेस्टिस से रिलीज होते हैं, ओवरीज से रिलीज होते हैं, और ऐसे हॉर्मोन्स जो kidney, heart और गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट से रिलीज होते हैं। तो इस वीडियो में हम उसके बारे में पढ़ेंगे। तो ये जो है कंटिन्यू है पीछे प्रीवियस वीडियोस का, तो पूरा चैप्टर वहाँ से पूरे मेरे प्लेलिस्ट में से देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और लाइक करें, ताकि मुझे और भी वो मिले कि मैं आगे और अच्छी वीडियोस बनाऊं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो टेस्टिस क्या है? टेस्टिस जो है, पहली बात तो ये किसमें पाया जाता है? मेल्स में, मेल्स में पाया जाता है टेस्टिस, मेल्स में पाया जाता है। और ये दो स्मॉल ऑर्गन्स हैं जो कि फाउंड इनसाइड द स्क्रोटम। अब स्क्रोटम जो है वो लोअर साइड, बॉडी के लोअर साइड में है और अलग से होता है। तो एक स्क्रोटल पाउच लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसको हम बोलते हैं स्क्रोटम, और वहां पर जो है वो टेस्टीज पाई जाती हैं। वो ये सिर्फ मेल्स में होता है, ठीक, फीमेल्स में नहीं होता। और क्या है, ये टेस्टीज जो है डुअल फंक्शन शो करते हैं। पहला, पहला फंक्शन तो ये क्या है, प्राइमरी सेक्स ऑर्गन तो है ही है, as well as endocrine gland भी है। एंडोक्राइन ग्लैंड क्या होता है कि मतलब एक ऐसा ग्लैंड जो कि हॉर-, मतलब हार्मोन रिलीज करता है और ये सीधा ब्लड में रिलीज करता है और ब्लड से जहाँ पे इसका काम होता है वहां जाता है। तो ये एंडोक्राइन है। पहले बात तो ये ऐसे तो काम करता ही करता है, और एक ये मेल्स में प्राइमरी सेक्स ऑर्गन भी है, कौन? टेस्टीज। तो टेस्टीज जो है वो दो तरीके के सेल से बना हुआ है, लीड इंटरस्टिनल, इंटरस्टिशियल सेल्स जिसको हम लेडिग सेल भी बोलते हैं, और एक होता है, अ, seminiferous tubules. मतलब अगर मान लो ये अगर हम टी, टेस्टिस को अगर हम कट करें तो यहाँ पर एक ट्यूब्यूल्स की फॉर्म में होगा, ये तो seminiferous tubules है, इसमें तो है ही, और ये जो बीच का स्पेस है ये इंटरस्टिशियल सेल यहाँ पर होंगे, इंटरस्टिशियल सेल्स, और जिनको हम लीडिग सेल्स भी बोलते हैं। और यही सेल्स जो हैं वो एंड्रोजन प्रोड्यूस करते हैं, और एंड्रोजन में मेनली कौन सा, testis, testosterone. Male, अ, सेक्स ऑर्गन में से मेन हार्मोन क्या है, testosterone, जो कि रेगुलेट करता है मेल्स के सारे स्पर्मेटोजेनेसिस को, स्पर्म्स का बनना, कब बन रहा है, क्या होगा, कैसे होगा, ये सब जो काम है वो testosterone का। Testosterone मेल में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो टेस्टिस मेनली क्या रिलीज कर रहा है, क्या सिक्रीट करता है? Testosterone, जो कि जितने भी मेल्स में सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स होते हैं आफ्टर प्यूबर्टी के बाद, मुस्टैचेज आना, बियर्ड आना, जो भी है, वॉइस में चेंज होना, ये सारी सारी किसकी वजह से होता है? Testosterone की वजह से ही होता है। तो मेल्स में हम क्या बोले, क्या इंपॉर्टेंट है? पहली चीज तो ये क्या है, टेस्टिस जो है डुअल फंक्शन शो करता है। पहला प्राइमरी सेक्स ऑर्गन है और दूसरा एज वेल एज ये क्या है, एंडोक्राइन ग्लैंड भी है। इसमें दो तरीके के सेल्स होते हैं जो कि, अ, क्या रिलीज कर, मतलब दो तरीके के सेल्स हैं, एक है इंटरस्टिशियल सेल्स और दूसरा है सेमिनिफेरस, seminiferous tubules. ये ट्यूब के लाइक में, इसलिए इसका नाम है seminiferous tubules, जो कि ये रिलीज इसमें होता है। Testosterone कौन रिलीज कर रहा है? लीडिंग सेल testosterone रिलीज करता है, जो कि मैचुरेशन करवाता है प्राइमरी सेक्स ऑर्गन्स को, उनका मैच्योर करवाएगा और स्पर्मेटोजेनेसिस करवाएगा। नेक्स्ट है ovary. नेक्स्ट हमारे पास क्या है? ovary. ये कहाँ पाया जाता है? ये फीमेल्स में पाया जाता है। जैसे हमने मेल्स में पढ़ा टेस्टिस पाया जाता है, तो वैसे ही ये फीमेल्स में पाया जाता है। फीमेल्स में क्या है, अब वो भी जो था टेस्टिस भी जो है ये दो होते हैं, ये क्या होते हैं, टू इन नंबर्स होते हैं। वैसे ही फीमेल्स में भी ovary जो होती है वो भी टू में होती है, वन पेयर ऑफ लिखा है तो मतलब दो होंगी जिसमें एग बनता है, विच द एग फॉर्म। और female hormones क्या है, अब इसमें क्या है, ओ, हमने टेस्टिस में तो देखा testosterone रिलीज कर रहा है, तो वैसे ही ovary में भी क्या होता है कि ovary में भी hormone, ovary भी hormone रिलीज करता है। कौन कौन सा, एक पहला तो estrogen hormone रिलीज करता है और दूसरा progesterone hormones यहाँ ovary में बनता है और रिलीज करता है। ठीक है, इसमें ovary में क्या होता है, एग का फॉर्मेशन होता है। अब इसमें क्या है कि दो तरीके, मैंने वही बता दिया कि दो तरीके के स्टीरॉयड hormone प्रोड्यूस्ड होते हैं, पहला है estrogen, दूसरा है progesterone. Estrogen है वो क्या होता है कि ये सिक्रीटेड बाय ओवेरियन, जितने भी जैसे ये एग है, एक एग है, इसके ऊपर बहुत सारे फॉलिकल्स इकट्ठी होती हैं, तो इसके ऊपर estrogen जो है वो इनको सिंथेसाइज, जितने भी फॉलिकल्स हैं इनको सिंथेसाइज करवाता है और सिक्रीट करवाता है। ये ओवोल्यूशन में भी estrogen हेल्प करता है, menstruation cycle में estrogen हेल्प करता है, और जितने भी अगर डेवलपमेंट, मेमोरी ग्लैंड का डेवलपमेंट में भी estrogen हेल्प करता है। अब estrogen जो है अब estrogen को तो हमने इतने काम पढ़ लिया, अब, अब उसमें देखिए progesterone, estrogen का दो hormone, मतलब ovary जो है वो दो, पहला दो hormone रिलीज कर रहा है, पहला estrogen जिसका काम था ओव्यूलेशन में, menstruation cycle में, हाँ सेकेंडरी करेक्टर्स जितने भी होते हैं फीमेल्स के आफ्टर प्यूबर्टी वो सारा ये करवाता है, ठीक। अब और जो दूसरा hormone है progesterone, उसका काम क्या है, अगर ओव्यूलेशन हो जाए तो क्या करेगा, ओवम को रिलीज करवाएगा, जिसको ओवम को रप्चर करता है, इसके ऊपर लेयर है, इनको ब्रेक डाउन करेगा और जिसको हम बोलते हैं कॉर्पस ल्यूटियम, जिसकी वजह से progesterone सिक्रीट होता है। ये ज़्यादातर ओवल्यूशन के टाइम ही progesterone का जो लेवल होता है वो रिलीज होता है ओवल्यूशन के। अब ये जो है प्लेसेंटा, प्लेसेंटेशन में हेल्प करता है, प्लेसेंटा फॉर्मेशन में, ब्रेस्ट pregnancy के टाइम पे जो breast development होती है उसमें जो है progesterone हेल्प करता है, ना कि estrogen, ठीक। तो इसलिए ओवल्यूशन के बाद progesterone का लेवल जो है ब्लड में ज़्यादा हो जाता है एज कंपेयर टू estrogen के। अब हमने ये पढ़ लिया, ovary पढ़ ली, testes पढ़ लिया कि फीमेल्स में पाई जा रही है, testes मेल्स में पाई जा रही है, इनके जो कौन से सेल्स हैं, क्या hormone रिलीज होता है, ये पढ़ लिया। अब हमें देखना है कि अब जो kidney से, kidney से भी तो अब हमने मेन मेन तो सारे पढ़ लिए, हाँ कि एड्रीनल से क्या रिलीज हो रहा है, ये सब क्या रहा है, ये हमने प्रीवियस वीडियो में पढ़ रखा है, तो आप वहां पर जाके ये सब देख सकते हैं। अ, अब हमने और सारा पढ़ लिया। अब मेन हमारा इसमें क्या है, kidney से क्या, क्या kidney से भी कोई hormone रिलीज होता है, क्या heart से भी होता है? तो हाँ होता है। गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक एक ऐसा ट्रैक है, माउथ से लेके अनस के में बीच में जितने भी ट्रैक इंटेस्टिनल हो गया, तो स्मॉल इंटेस्टाइन, स्टमक और ये सारा जो है इसके अंदर आता है, माउथ से लेके अनस के पार्ट तक में सारा का सारा इसमें गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक में आता है। तो क्या ये सब भी hormone सिक्रीट करते हैं? तो बिल्कुल करते हैं। तो heart जो है, पहले बात तो heart क्या सिक्रीट करता है, heart एक सिक्रीट करता है आर्ट्रियल नेरियोटिक फैक्टर, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में ए एन एफ भी बोलते हैं। ये क्या करता है, ये हमारे ब्लड में ब्लड प्रेशर को डिक्रीज, heart जो है ये ए एन एफ को रिलीज करता है और इसका काम क्या है, ब्लड प्रेशर को डिक्रीज करना। ये जब भी रिलीज होता है जब ब्लड प्रेशर को डिक्रीज करवाना होता है। ये जब रिलीज होगा कि जब ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा, इसका काम क्या है कि उसको ब्लड प्रेशर को डिक्रीज कर देना, ठीक है। और ये कहाँ से रिलीज होता है, ये heart से रिलीज होता है। Kidney जो है, kidney क्या है रिलीज करता है, कौन सा hormone, erythropoietin hormone release करता है, कौन, kidney. इसका काम क्या है कि आरबीसी इरिथ्रोपोइसिस करवाना, इरिथ्रो मतलब ही ब्लड होता है, ठीक है। तो इसका promotion, promotion of RBC formation की ज्यादा से ज्यादा आरबीसी बनाता है कौन, kidney से निकला हुआ hormone जो है वो जब निकलता है जब हमें और आरबीसी का फॉर्मेशन बनवाना होता है, तब किडनी से इरिथ्रोपोइटिन रिलीज होता है। अब गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट जो है वो क्या रिलीज करता है, ये जो है चार तरीके के hormone रिलीज करता है। कितना? चार तरीके के hormone. पहला है गैस्ट्रिन, दूसरा है सिक्रीटिन, तीसरा है सीसीके, तीसरा है सीसीके जिसको नाम है कोइली साइटो साइटोकाइनिन, और चौथा है गैस्ट्रिक इनहिबिटरी पेप्टाइड। तो ये चार hormone है जो कि गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक से निकलता है। अब ये भी गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक बड़ा है तो ये सारे के चारों के चारों एक ही जगह से नहीं निकलते हैं, ये भी उसमें अलग-अलग पार्ट से निकलते हैं। तो अब एक एक करके देखते हैं। तो पहला क्या है, गैस्ट्रिन। तो गैस्ट्रिन जो है वो क्या करता है, एचसीएल का और पेप्सिनोजेन का सिक्रीशन करवाता है। गैस्ट्रिन जो है, नाम से ही हो रहा है कि ये कि गैस्ट्रिन जो है स्टिमुलेट करता है सिक्रीशन किसका, एचसीएल का और पेप्सिनोजेन का। अब नेक्स्ट hormone जो है सिक्रीटिन। सिक्रीटिन क्या है, कहाँ से निकलता है, ये निकलता है पेनक्रियास से, और ये क्या काम करवाता है, ये सिक्रीट करवाता है वाटर और बाई आयंस को, बाइकार्बोनेट आयंस का सिक्रीशन करवाता है। और सिक्रीटिन निकलता कहाँ से है, पेनक्रियास से निकलता है। और ये काम, इसका काम क्या है सिक्रीटिन का, ये वाटर और बाई बाइकार्बोनेट आयंस का सिक्रीशन करवाना। ठीक, अब ये पेनक्रियास से हो गया। अब और क्या है, ये कोइलिक साइटोकाइनिन जो है, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में सीसीके बोलते हैं, इसका ये जो है ये भी पेनक्रियाटिक एंजाइम का सिक्रीशन करवाना और बाइल जूस का सिक्रीशन करवाना, इसका भी यही काम है। गैस्ट्रिक इनहिबिटरी पेप्टाइड जिसका, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में जीआईपी बोलते हैं, जीआईपी बोलते हैं, गैस्ट्रिक इनहिबिटरी मतलब इनहिबिट करेगा। तो ये क्या करता है, जितने भी गैस्ट्रिक सिक्रीशन होता है उसको इनहिबिट करता है और उसकी मोटिलिटी को भी इनहिबिट करता है। मोटिलिटी मतलब होता है मूवमेंट, तो उनको भी रोकता है। तो ये हमने सारा पढ़ा कि कितने कौन से कौन से hormone kidney, heart और गैस्ट्रोइंटेस्टिनल इंटेस्टिनल ट्रैक से निकलता है, ovary से कौन से hormones निकलते हैं, testis से कौन से hormone निकल रहे हैं। तो ये हमने सारा आज की इस लेक्चर वीडियो में पढ़ा। तो होपफुली आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। जल्दी हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।